आज मैं फिर से वहीं पर पहुंच गया हूँ, जहां से शुरुवात हुई है। अब मैंने आपको… मैंने पहले आपको कहीं देखा है। धोभी घाट पर जो नहीं न? नहीं मैडम, कॉमर्शल स्टेट में। वहां से थोड़ा आगे, लेफ्ट में मूढने के बाद परजल मार्केट में। एई, और नहीं तो क्या, ये वहां खड़ी डारी करने थोड़ी न आने वाली है। मैडम, शीव जी का मंदिर है। वहां से दो कदम दूर, राजा जी के मंदिरों का शोहर। किसी से पूछ लिएगा। पंक परिवार का घर। वहां से सी नी दा आगे जाएंगे, तो गुरुपली सर्कल के पास 18 नमर का बस्टॉप है। वहां से आप लेफ जाएंगे, 15 क्रॉस रोड। सेकेंड लो पे, डोर मेबर 32 मैडम। मैडम, हम तीनों एकी रूम में एक साथ ही रहते हैं। तो से रिये के लो। बहुत अच्छे है मैडम। वहां डॉक्तर राजकुमार जी की बहुत बढ़ी सी मूर्ती बनी हुई है। उसके पास ही। समझ गई ना मैडम। मुझे मैरम केने की जरतीन है। आप मुझे मेरे नाम से अपकार सकते हैं। आप मिशेल डिमेलो। नाइस नेव। वैसे आपका सही राम क्या है मटम। मिशेल डिमेलो। इस अन अंगलु एंजियन नीम। यार। यार। यह तो बट टिया नाम है। प्रेक्टिस करूंग तो साल दो साल में सीद्धें। तेरे पर ले कुछ पड़ा गया। आप अपने बारे में नहीं बताएंगे। वह मैं। यह रून है और वह देवा। और मैं। आस्टिन डिकोस्ता। क्या। आस्टिन डिकोस्ता। मैं भी इंडियन एंगलू। वैसे लोग मुझे प्यार से प्रकाश कहते हैं। वैसे आप काम क्या करते हैं। मैं मेडिकल रेप करता हूँ। एह। रेप नहीं यार। रेपो। सॉरी सॉरी। वह एच्छली फ्लो में निकल गया। यू नो। क्रोसीन, एनसीन, नॉलजीन, आसीन, रूजीन, प्रोजीन.. इसका मतलब तुम्हारे पास टाइम रहता है न। जी वह। परके सोने का टाइम मिल जाता है मैडम। मेरे पास एक अच्छा बिसनेस प्लान है। अच्छा। सोने पर टाइम लगाने से अच्छा इस पर लगाओगी तो फाय दिमन रहेगा। आपको इंट्रेस्ट है क्या। मैं तो रही हूँ मैडम। पता ने इन लोगों के पास टाइम है या नहीं। मैं तो फुल टाइम प्री हूँ। एह, एह। नहीं, मतलब हम तीन हो है। तो फिर आप लोग मेरा नंबर ले लीजिए। 9845862222 ठीक है मैडम। अच्छी नंबर है। एक मिस कोल दू क्या। एक्स्टूज मी, आपका नंबर क्या है। वो क्यों। इमरजंसी के लिए। मेरे पास इन सब के लिए टाइम नहीं है। आपको ज्यादा बात करना पसर नहीं। नहीं, यह बहुत चर्मिला है। लड़कियों से तो सौ मिल दूर रहता है। लेकिन मैं ऐसा नहीं हूँ। मैं तो नॉटी, क्यूटी हूँ। मैं हर काम में आगे रहता हूँ। यार, हम लोग ऐसे कब तक चिंदी चोरी करके जीते रहेंगे। लाइफ में न, एक बड़ी मचली को फसा कर सेटल हो जाना चाहिए। बड़ी मचली? ट्राफिक पुलिस को देखते ही तेरा पैंट गिल हो जाता है। ऐसे में तु बड़ी मचली फसाएगा। पहले शीशे में जाके अपना चेरा देख, दुबारा देखने का दिल नहीं करेगा। यह कैसा है दूदे यार। उबल ही नहीं रहा है। डेरी कही तो है, फिर उबल क्यों नहीं रहा है। जब तक हम छोटी मचलियों को फसाते रहेंगे तब तक हम सेफ हैं। हलो। कि अंडर्वेर भी नहीं पैना। अरे मैंने यहां अंडर्वेर रखा था कहा है यार। वो मैंने पैन ली है। तुसे मजाक लग रहा है। अंडर्वेर का है मेरा। मैंने पैन ली यार। चल अंडर्वेर नहीं तो कोई बात नहीं। मैं आज वैसे ही पैन पैन लूँगा। घर के ओनर्वेर ने किराया मांगा है। मैंने एक दोस्ते पैसे मांगे थे उसी ने फोन किया। मैं जाकर आता। मैंने अपना एक ब्लू और ब्राउन कलरेटा शट उतार के रखा था। उसमें हजार उपे थे दिखाई नहीं गेर अगर के है। एवे, वे, तुने मेरी शर्ट क्यों पहनी है। तु कहीं भी ढूरें तु जुझे ने मिलेगा। मेरी जगा मुझे पता है। वह चलता हो भाई। बाई। लेकिन ब्लड से पाउडर का क्या संबंद है यार वो नर्स बेहोश न हो जाए पसीने की बद्दू से सॉरी मुझे ब्लड दिने जाना है देर हो रही है संबल के पैंड नीचे ना उतर जाए यार टाइम हो रहा है मैं जाकर आता हूँ टैंक क्यों भाबाई चार बज गए तैंक यू अब के टैंक भाबाई बताया है तो चार बज रहा है अभी भी चारी बज़ा है हहूं कर शर्फ सर्फ लगता है गड़ी खराब हो गए तो को यट चार बज रहा है यूच एऊ कजिज़ा आसे आप में एक बार बोले तो समझ में निया और किसनीग बता गुशा क्यों हो रहा है भाई मोटा बार क्छिका का लिंगर कं अब अरे बैर गुस्सा मत हो रहा है परमेश्वर मेरी लक्षा का अब भगवान आप में अरे मेकलिक साब आप यहां है आप इतना गवराय हुए क्यों आप अब है आप है आप है मैं ही हूँ उजी गाड़ी दिलवाय था ना तुमने या बूल गए इस मेकलिक ड्रस में बहुत स् क्या दिमाग है अंकल दुख्तिव इरत को सही पैचान लेते हैं समझे यह नहीं तुम येसे इंसान को कोई बोल सकता है क्या ऐसा मैं नहीं क्या क्या यहां भी कोई बाइक देखने के लिए आयो है हो बाइक हाँ मेरी हाँ वो बाइक के पास खड़ा है ना तुमारा दोस्त वही आप उसे भी नहीं भूलें क्या है हेलो ब्रेदर चेहरा बत चुपा इधर आजा सब कुछ पता चल गया है किसी को नहीं भूले माइंड में स्टोर करके रखें यह बी सही है कि अकेले केले क्यों खाए मिल बाटके खाते हैं नमस्ते सर नमस्ते और वो बाइक खरीदने वाले आप ही है ना क्या बाइक लूंगा यार जिस दिन बाइक लिए उसी दिन गायब होगी किस ने क्या सर्थ पता नहीं मैंने पैसे दिए उसके बाइक दी भाइक ले जाकर मैंने अपने घर के सामने खड़ी कर दी बैटे को चलिए में जाय premiers говорить मैं है अब मैं सक्यां लिए तुम जैसे इंसान शहर में तभी तो बारिश होती है भाइक कर सकता हूं लेकिन किसी के साथ ना इनसाभी ब्रदास नहीं कर सकता हूं इस भाई साब को बाई दिलवा दी अभी तक नहीं खरीदी सर क्या बड़े भाई हर बाई चोड़ो अंदर जाओ गोल्डेन अपउचिनुटी है कारी लेकर और जाओ चलता हूँ बाई जैसे खट्टा अमला खाने के बाद दांत मीठा हो जाता ना यह आदमी वैसा ही है इससे समझना बहुत मुश्किल है यार काव ले जाने के लिए उसने कहा आखिर अंदर ऐसा क्या होगा चला दिखते हैं माई हम लोगों के साथ डबल गेम खेलते हैं और यह हमारे साथ वीपल गेम खेलता है यार हम सब यहाँ किस लिए आए हैं जीतने के लिए आए हैं हाँ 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 जाचा है वहाँ रा है और वह रा है हमारा प्रोड़क्ट से आपकी लाइफ बदल जाएगी ए अर्चन इसे जमार के लिए रहे हो क्लाप करो ना नेम दीपा ओके अर्चन इस अ गोडन अपचिनेटी मैं जब सी हाई हुना सच में अच्छ में अच्छ में अच्छ में अ कमा सकते हो तुम्हारे अंडर टालेंट है पैसे दोना प्रीज ओने चाहिए जोकर साके लिए फाएदा नहीं होगा साथ में जोड़ी भी होनी चाहिए अभी तीन चाहिए कितना तिन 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 प्यारे चल तुभी खेल ले इसके पास पैसा कहा होगा यार जितना पैसा था उसने तो खड़ी डारी करवा दी चेहरा देखके पता नहीं चलना इसका देखना क्यों मेरे टांग खीच रहे हो हम कहां टांग खीच रहे हैं तो खुदी चेहरा उतार कर ऐसे बैठा हुआ है तो हम क्या करें तो ब्लड देने के लिए गया था और तो करजा लेने को गया था सब कुछ तो पता है मुझे अरे छोड़ना यार हर बात को दिल से लगा लेता है यह ही वैसा फिर से पुरानी काने शुरू कर देगा मेरे पास पैसा नहीं है तो चाजरात को दूत पी कर दो जाओ भैस वाली जो है वो भी ताला लगा के कहीं चली गई है वैसे वह अंटी मुझसे पैसे लेके टूर पे गए थी देखता हूं वह आई है कि नहीं कि नहीं बड़ा भारी है अरे साबुन भी है साड़े चार हजार रुपय के पीछे जीस्टी लगा करके भी हम चाहें तो ऐसी शॉपिंग नहीं कर सकते हैं लेकिन ये पहली बार हुआ है कि हम टोपी बाजो को भी टोपी पहना किसी ने चार साबुन पेश दिया बाई इस साबुन से अच्छी तरह से मलमल कनाएंगे तो पूरा महला मायक उठेगा चार हजार के मैं चार साल तक रहेगी है क्या यार चार हजार रुपयों से रूम का किराया भर दितर तो हमारा मकान मालिक स्माइल करता लेकिन तूने उस लड़की के जक्कर मैं मैं बताता हूँ क्या कान दे मैं तो पहले ही चल रहा था इन तोनों ने उस पर पैट्रोल डालने का काम किया किसी भी तरह उस लड़की से चार हजार रुपय वापस लेने है यह मैंने डिसाइड कर लिया लेकिन उसके मुस्कुर हट में मैं डूब चुका था उसकी आँखों में एक अजीब सी कशिश थी और उसके चेहरे पर अजीब सी मासुनिया था दिल किया की जिन्देगी वरुस से अपना कर उसकी पहना कर उसकी पहना कर जाएड़की यह है गजेंद्र कोई नहीं जानता कि ऐसा कोई काम नहीं है जैसे कि डूब्लिकेट पासकोड पैन काड डॉकुमेंट्स तयार करने में यह मास्टर है हम जैसे सौग के बराबर यह खिला है इसने एक दिन कोई काम है कहकर मुझे बुला लिया और मैं गया क्या हुआ बैट जाओ बिटा अर्जुन चार माले की बिल्डिंग है सेकंड फ्लोर में पूरा ज्वेलर्स है तुम्हें जाना होगा सेकंड फ्लोर में पता है क्यों? क्योंकि में लॉकर जो है वहाँ है किसके यहाँ? स्री साई ज्वेलर्स जो डीवीजी रोड में है वही एकदम करे जानी ने जो दुकान बताई वो बहुत ही पॉपिलर है दुकान से भी ज्यादा पॉपिलर उसका ओनर है शक्ती वेल बहुत ही पावफुल आदमी गवर्मेंट डिपार्टमेंट से लेकर सारे नेता उसकी मुठी में है वो जब चाहे कुछ भी कर सकता है उसमें उतनी टाकत का यह काम इतना असान नहीं है क्यों क्या हो गया हम मच्छड मारने वालों में से हाथ ही को मारने की ना ही इतनी हिम्मत है और ना ही उतनी टाकत अरे जरा रुको तुम इतनी जल्दी पीछे क्यों हट रहे हो अरजुन जरा ठंडे दिमाग से सोचो ऐसा मौका बार-बार नहीं मिलता अच्छी तरह से सोच के मैंने फैसला किया है इंसान की जरूत पूरी होनी चाहिए ज्यादा लालज ठीक नहीं है जाना है तो जा मेरे पास तेरे बाप लोग भी पढ़े हैं समझा मुझे वो ही चाहिए क्यों क्योंकि हमारा प्लैन उसे पता चल गया है इसलिए वो बहुत ही अच्छा लड़का है मैं पिछले 20 साल से उसे जानता हूँ वो मुझे खोलने वालों मेंसे नहीं है ऐसी बात नहीं है मुझे सिस्वो ही लड़का चाहिए चल मुर्गा क्या हुआ बस एक शिकार था तो ना कह दिया क्यों मना कर दिया यार तू हां कर देता तो लाइफ सेट हो जाती कमिश्टर के घर पर डाका डालना है ऐसा हो सकता है फिल्मों में देखा है ना बिल्ली के मियाओ करने से भी कमिश्टर की पेंट गिली हो जाती है फिर हमारे लिए कौन से बड़ी बात है हलो हां मैं यहाँ पर बैटनपूर में हूँ ओके फिफ्टिन मिनिट्स ओके ठीक है आता हूँ ओके ए उतर मुर्गा क्यों तुटर मुझे कुछ काम से जाना है अरे लेकिन क्यों काम है रास्ते पूतर जाओं पह चलना यार अब तो चुप चाप उत्रेगा अधर एक एंगलो इंडियन के लिए इंडियन की इंसल्ट कर रहा है कैसा दोस्ता यार तु कितनी जल्दी समझ गया मन्हूस की अवला चल एक कामगर पीशे रहे लड़िक्यों से दोस्ती करना अच्छा नहीं है सर्पे मत बढ़ा उसे वर्ना गिरेगा हाई हाई हम कब से बीट कर रहे थे चल्दी नहीं आ सकते थे मुझे तो बहुत लेट हो रहा है मैं जा रही हूं बाई है चलो मैं उनसे इंट्रीवस करवाती हों किस्से तुमने रवन लाइन में तीन लगों को मैं में बनाना है तुमने अपितख भी नहीं बनाया है कि मिसके लिए मुझे यहां पर बुलाया और नहीं तो क्या मुर्गा काट कर संब रहानी बनाने के लिए नहीं यार थोड़ एक्षेंज कर लो फिर बिजन्स प्लान क्या है और उसमें कितना बेनेफिट है ये कॉल करके बता लगा लेना देखो तुम दोनों अर्जन के डाउन मेंबर बन जाओ फिर देखना लाइफ कैसे चेंज हो जाती है तुम्हारी क्या मैडम आपके साथ जॉइन करने के लिए पिछले एक घंठे से खड़े हैं और आप इन्हें यहां लेकर आकर कह रही हैं कि इनके साथ जॉइन हो जाओ यह क्या है मैडम तुम लोग किसे जॉइन कर रहे हो यह इंपॉर्टेंट नहीं है अपरचुनिटी इंपॉर्टेंट है मैडम हम आपके साथ जॉइन होना चाहते हैं देखो एक के साथ सिर्फ तीन मेंबर्स ही जॉइन कर सकते हैं मेरे साथ अल्रड़ी तीन हो चुके हैं सारी अर्जुन इन दोनों को तुम संभाल ठीक है ना सुना चुटे मैडम के साथ अल्रेड़ी तीन लोग जुड़ चुके हैं और हम दो जुड़ गए तो पाहांच हो जाएंगे बेचारी मैडम को मेंटेन करने में तकलीफ होगी है ना मैडम अब जाएंगे यहां से चल्ड़ अब एक क्या नहीं छोड़ेगा तुमने पता है कितनी मुश्किल से उन्हें कन्वेंस करके मैं यहां लेकर आई थी और तुम होगी उन्हें मार कर धगा दिया ज़रा भी अकल नहीं है ना ना रे पागल तुम्हें पता है उसने किस अंद अबारा कुट्टों की जिन्दगी जीने से अच्छा इज़से मर जाना ठीक है औरे तुम्हारे पीड फीचे वह लोग तुम्हारे शरीर के किसके सिस्शे को देखते होंगे बन्द शॉरी सॉरी शॉरी और तुमने देखो सॉरी मैं पूछ रही हो एक टमने सॉरी मुझे पता है कि तुमने मुझसे ऐसी बाते क्यों की हर मर्द मुझे देखकर हस कर क्यों बात करता है ये भी मैं जानती हूँ अब मेरा काम ही ऐसा है तो मैं क्या करूं अगर मैं सबसे हस कर बात करूंगी तब ही तो मेरा काम बनेगा ना हमारे देश में हर काम करने वाले लड सब को जान कर भी अंजान रहना पड़ता है हमें जहां पर डिस्टेंस मेंटेन करना होता है वहां वो भी करती हूँ मैं अगर ऐसे छोटी-छोटी बातों को हम लोग सीरिसली लेंगे तो देश की कोई भी रड़की ना तो स्कूल जा पाएगी और नहीं काम कर पाएगी पता है तुम्हें अब तुम्हारी ही बात लेलो मेरा एक फॉन कॉल आते ही तुम जहां भी हो अपना काम धाम छोड़ते हैं मैं जहां बुलाती हो, मुझसे मिलने आ जाते हो, और तुम ये सब क्यों करते हो, ये मुझे नहीं बता क्या? मैं साथ साल की थी अरचुन, तब मेरी पापा ने सुसाइड कर लिया, उन्होंने किसे फाइनाइन्स कमपनी में पैसे लगाये थे, वो पैसा हुनका भी नहीं था, ब्यास में कई लोगों से उधार लेकर उन्होंने बहुत सारे पैसे उस कमपनी में लगाये, उसके बाद पैसा तो गया ही, साथ में पापा भी चले गए, उन्होंता कर्स कौन चुका था, अगर मैं कहीं छोटी मोटी नौकरी करती तो 15,000 से ज्यादा नहीं मिलता, वो तो ब्याज के लिए भी कम पड़ता, और फिर असल, जैसा कि तुमने कहा, वैसे मैं अपना जिसन बेच कर पै वैसे सप्टियो, सॉरी आज तक मैंने जिन्देगे में कभी किसी को सॉरी नहीं कहा, लेकिन जब तुम्हारी आँखों में आंसु देखे, तो मेरा दिमाग हेल गया क्यों, इससे पहले तुमने किसी के आँखों में आंसु नहीं देखे हैं क्या नई, मेरी दुनिया ही अलग है हम, थांक्यू सो मच वो क्यों? मैं बहुत खुश हूँ कि मुझे तुम्हारा साथ मिला सॉरी, मैंने अपनी सारी प्राब्लम्स तुम्हारे साथ शेयर करती अरे वो बाहर गई है तो आज आएगी, क्यों इतना चिला रहे हैं आप कौन है ये? आपस का मामला होगा कोई प्राब्लम है क्या? आज बुधवार है ना? जरूर कोई महमान आये होगे कर्जे की बात होगी कर्जा लेते हैं हम लोग और लड़ाई होती है उनके बीच चलो चलकर देखते हैं क्या प्राब्लम है? नहीं नहीं तुम जाओ जाओ बाबा मुझे इन सब की आदत हो चुकी है जाओ ना आप यहां उस वक्त क्यों आते हैं जब इनके पती घर पर नहीं रहते हैं और इनके परिशान करते हैं हम बच्पास से यहीं पर रह रहे हैं आपका पैसे जूबें आई बहुत जल्दी मिल जाएगा आज को जार है ना कोई महमान है होगे तर्चेती बात होगी तेरा घर कहां है? अबे तु कहां चला गया था? कितनी देर से तरा फोन ट्राई कर रहा था? स्विच ओफ आ रहा है बैटरी डेड हो गई है क्यों? उसने कहा ना एक बार कि उसका फोन बंद हो गया था फिर बार-बार क्यों पूछ रहा है? अबे यार तु अपना मुझ बंद करेगा ठीक है टेक यार कोई अब दूर से बैंगलूर एक आदमी कैश ला रहा है ब्लैक मनी प्लैन करके उसको उडा लेते हैं यार कितना है? अबे बीस लाख रुपए अबे कुछ तो बोल वो जबाब भी नहीं देगा और वो काम भी नहीं करेगा वो जब कुछ नहीं बोलता तो समझ लिए कि वो काम नहीं करेगा और जब करना होता है तो वो बोल देता है उसे नहीं करना इसे वो चुप है एप ऐसे घूर क्यों रहा है? मुझे सूसू आ जाएगी यार प्लीज अबे सुन बीस लाख रुपए हैं यार इन बॉमर की दो लाख रुपए बाकी सारे हमारे हो जाएंगी भाई हमारी बाकी की पूरी जिन्दगी अराम से सेट हो जाएगी कुछ तो बोल अबे क्या हो गया तुझे हे अर्चन तुम अभी तक सोई नहीं क्या? दस लाख मिल जाए तो तुम्हारा करजा मिट जाएगा न? क्यों? वही महमान तुम्हारी लाइफ में क्या कम प्रॉब्लम्स हैं तो मेरे बार में क्यों सोच रहे हो? पहले तुम तीन मेंबर्स को अपने साथ चोड़ लो और बिजनिस पर ध्यान दो तुम्हारी प्रॉब्लम मेरी प्रॉब्लम है कि यह तो इसकाम के लिए रेडी है मुझे यकीन नहीं हो रहा है वह इंफॉर्मर काऊन है इससे नहीं पता है प्लान ये बना रहा है और हमें सिर्फ इसका साथ देना है अबे वह अच्छा आद्मी है हम लोग बस पार्टी कब आ रही है कल शाम को यार उनकी कोई फोटो है कि अबे उसका नाम मनी है ये देख किस से आ रहा है ये ट्रेन से काम नहीं होगा नेक्स्ट टैक्सी नेक्स्ट सिगनल बैंगलोर में हजारों सिगनल्स है मैजिस्टी सिगनल में पुलिस स्टार होटल वग्ष्टी एक्स्टी किना है यह लो नमस्ते सर नमस्ते बैक दीजिए थैंक यू सर नमस्ते सर बैक दीजिए सर क्या हो स्कैनिंग के लिए सर थैंक यू सर कि अधिया लेक्टम टू इंडिया लका सुना कमानिया जूलिया जूलिया एंडिया विदेशी कब से बन गया ओ लगता है मेरे बाप की जुहागराद का सेज आपने सजाया तो भी तुब अपने पहचान गया है चल जा ओ ओ ओके ओके बाइग अधाइग जैसे दिख रहे हैं इसलिए बदल गया है सब आकर हाथ से निकल गया क्यों वैग तो तुने उठा लिया लेकिन उसने वापस ले लिया क्या ये तू क्या कह रहा है ये कैसे हो गया यार आथ हाई चीज निकल गई बैग मिलते ही तू भाग क्यो नहीं गया वहाँ से ए तुम लग ज़रा चुप रहोगे शिट मैं मनी बार काउंटर में जा रहा है उस पर ज़रा निज़र रख ओके देवा तू लॉबी में जाकर वेट कर ओके दोनों टेंशन मत लिना मेरे साथ लाइन में बने रहो ओके अर्चन हाई हाई मैं सुबह से तुम्हें कॉल कर रही हूं तुम्हारा वेट कर रही है वन मिनिट तु जरा चुप रहे हाए वाट तुम्हें सब्सक्राइब एंधियां सब्सक्राइब एंध्या व्हार चुट्र मुड़ mission मुड़ी वेट कर रही हूं तो फर्स प्रेफ्रेंस मुझे ना और नहीं प्लीज ए वहारे थोस्त को प्रिफ्रेंस मिल रहा है कि लू अदो एंग नमस्ते नमस्ते अर्जुन पांच साल पहले यह तुम्हारे जैसे ही थे और आज देखो कितने बड़े आदमी बन गए हैं तुम भी बिल्कुल इनकी जैसे ही बनो मैं यहीं चाहती हुआ अर्जुन सामया हमेशा तुम्हारे बारे में बात करती है इस अ गोल्डेन अपर्चुनिटी बोल के सपनों के दुनिया में ले जा रही है उन्हें बताओ कि हमारे पास भी गोल्डेन अपर्चुनिटी है अरे यहां यह टोपी मेरे लिए पढ़िए ठीक है इस बक्तक है और कह तसरुल के बाहर में हूँ मैं लॉबबी में हूँ मनी वो कुछी दुरी पे मेरे अस्था इसके साथ ही? उसके पूश्दूरी के एक बैठा है वो कौन है? मुझे के पता वो कौन है? वो कोई मेरा रिष्टदार है क्या? लेकिन वो लोग इशारो इशारो में कुछ बात कर रहे हैं उसके साथ कोन है? वो भी तेरे जैसा एक खुब्सूरत लड़की को ले के बैठा है वो लड़की इसमें खुब्सूरत थी है उसकी जैसे मुझे एक मिलगा है मुर्गा सपनों के दुनिया से निकल गर भारा ठीक है उसी सपने को फूरा करने के लिए मैं तेरे पीछे लगाओ ओ शिट हेलो अर्चर बात हो गई हां बात खत्म हो गई ना चलो लेकिन कहां चलो तुम्हें किसी से इंट्रड्यूस करवाना है चलो मुझे जरा जरूरी काम है मैं बस अभी आता हूँ हां बड़ी वो भी बाहर जा रहा है उसके पीछे पीछे तू भी जाओ ओके ओके सुनो यह कैप मेरी है जरा ध्यान रखना है अपने लड़के कहां पर रहे हैं बाहर चाय के ढबे पर चाय पी रहे हैं और मख़न कहां है वह लड़कों के साथ बाहर भाई भाई यहां क्या कर रहे हो पागल हूँ इसलिए यहां आया हूँ मैं भी जूस पीडर नहीं आया हूँ मैं भी उसी काम के लिए आया हूँ कैरी ओन कैरी ओन भाई नीचे क्या लड़क रहा है बेल्ट है यार मड़ी अपने दोस्ते कुछ बात कर रहा था मुझे देखते ही चुप हो गया अच्छा वो दुन अपना फेश वाश कर रहा है और मैं सुसू कर रहा हूं पूरी कर ले ओके यार वो लोग बाहर जा रहा है अच्छा तीन वोटल बियर पी है ना कुछ ज्यादा ही निकल रहा है मुझे लेट होगा आप जाओ यार मरी भी यहां से बाहर जा रहा है बट एक काट को जिब में रखा है ऐसा लगता है कि वो छोड़ के क्या हो रहा है देवा तू कहा है वो दोनो एक मेरे सामने आ रहा दूसरा कहीं और जा रहा है मुरगा हाँ उसे फॉलो करो ओके यार मड़ी सिधा बाहर गया और दूसरा बाहर काउंटर पे गया है अब तू एक काम कर लिफ्ट के पाचा और अब्जब कर कि वो काउंसे फ्लोर पे जा रहा है देवा तू वही है ना तू और मुरगा दोनों मेरे अगले काउंटेक के लिए तयार रहना रिडियो जाओ यार रूम नमबर सिस्टेपल वन ओके वाट नेक्स्ट वेट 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 ओके मुरगा कहा है तू एक काम कर हालो है जाकर सो गया क्या हां नहीं मैं कुछ नहीं कर रहा हूं भाई कहां है तू इस वक्त भाई मैं रूम में हूं ठीक से सुनाई नहीं दे रहा है आरा भाई अबे तू नीचे यहां क्यों आया है भाई आपी ने तो बुलाया कि नीचे आओ मैंने कबूल आया आपके मोबाईल से सुनाई नहीं दे रहा है तू रूम से जल्दी नीचे आजा यार वो दोनों लिफ्ट के अंदर गया है तू टेंशन मतले मैं ढूंड रहा हूं अब भी जूण रहे हो हुए वो फ़र्ण प्लोर पहुच गाए है टेंशन मतलन से धूद लुच पन्या उर खुशन मतल्दी ने तो अगर मिल जया तो ठीक है यह तो पहारा आजा कि वायो अपिर फिलोवे पॉज़ी ने पुज़ी ने डिरा यार लगता इगा इग पुरा फर्दमियर लेश्टे लिख्षे यार प्लीस यार लिख्षे बहार रागा जल भीसे अब रूद रहा होना अगल कि अधर रूड़ी ना अशे वेख़ाई!! वेख़ाई!! वेख़ाई लोग बार्तिन वेख़ाई आज एडोग्धप प्रोग्ध़न पगड़ उसको सीडी दे जार पगड़ उसको अब लोग पारकी में जल दिया येस मुरूगा क्या है हे रॉन हरे तुम लग ये मुझा आया तुम लोग निलाप ये गंदिया मुझा टुम लोग ईंदिया जना जल कटँ़ किसी कि उलए भाइब भाइब दो जढ़ कोशिए जड़ हैं प्याँ जड़ कोशिपको कि दो जा गादा सिया जड़ से बादाोता प्राँ जड़ भादा गुप तक्झनया न प्रुब जड़ जले बादा परादा उल्डर सा लादा कि ऒादाना जड़ा घॉज इसमेह मौर सफ बשके आपके आपके सालके आपके आपके काई। है आपके ही एे एिक लगार कै इसकती है युज लगारांगे 7- topics आई हैंक लगारंगे 15lex में करची LAरांगे एक आंपके वा कि인स के लुगारांगे आपके आपके लुगार makes कर दो देके थे थे म्यांकुक्त। कर कर दो, कर दो. अभागो को! । भाग नहीं पाए! अर्जुन मैं यहां परूँ तू ठीक है ना यार कुछ हुआ तो नहीं न मुर्गा कहा है मैं यहां हूँ मैं कितने सालों से तुम्हें जानता हूँ और फाइट पहली बार देखा क्या फाइट करते हो यार सबकी बैंट बजा दी तुने देखा न दिन रात पैसा पैसा करता रहता है कितना रिस्क देखा बीस लाक रुपए बीस लाक रुपए बीस लाक रुपए मैंने लाइट में कभी इतना नहीं देखा जाज बीस लाक उसमें बीस लाक है क्या तुने देखा तो क्या बीस लाक नहीं है दरसर उसमें बहुत सारे गोल्ड बिसकिट्स हैं मैंने मम उसके कीमत लगाऊं तो वा गोल्ड बिस्कित इसम्में गोल्ड बिस्कित अरे गार्ड उसमें गोल्ड बिस्कित है अरे याँ जूट है आज एक बाद बताता हूं और तो भी सुन लेए आज के बाद हम लोग कभी चोरी नहीं करेगे यार मैंने अपनी लाइवे म सक बसकित देखा है गुडडे बसकित देखा है पारले बसकित लिकंत गोल्टी कभी ने देखा एक बार मैं उसे देखना चाहता हूं तta कहां है कहां है वह भाइए का तुम लोग ये कैसा बेहूदा मजाग कर रहे हो मैंने तुम लोगों से कहा था ना कि बाइक लेकर जाओ हम अपनी बाइक लेकर रहे हैं तेरी वही पर थी अधे गया है सब कुछ गया है अरे सोचा था अपना जैकपॉट लग गया तुवे अपनी जिंदगी में किसमत ही ऐसी है जो गया वह थोड़े नहीं मिलेगा जिस बाइक पर तु बैठा था उस में रख नहीं सकता था अब तक वो माल के साथ थाना पहुंच गई होगी मतलब अरे मतलब क्या मतलब जान पर खेल कर मैं बचके आया हूँ अगर जरा सी भी ठील देता ना तो आज मेरा खेल खतम था मैं खुद को सेफ करता या फिर उस पर ध्यान देता किसी काम का नहीं है तू नाला एक जाओ यहां से जाओ मान मेरे पास भी नहीं आया और जिसका था उससे भी नहीं मिला गोल्ड बैग बाइक में रखा था हमारे सीवा वहाँ पर और कोई नहीं था मगर वो बाइक उस जगह पर नहीं थी कहा था कि बीस लाग हैं लेकिन उसमें थे गोल्ड बिसकिट्स सम्थंग सम्थिंग फ्कॉल्ड संव्ठिंग इस लोग रोग संव्ठिंग को वालूग देख चुके हैं हम नहीं बचेंगे हैं तेरे साथ कवत देले दख आपसर्ट ह checkpoint ध्यों बता का थे चाहल सब्सक्रायम हा और आध जोनी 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 मैं क्या तुछे बेवकूफ नजर आता हूं जोनी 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 तुम दोनों एक ही चाल मत चलो ज्यादा किट किट की तो हड़ी पसली तूट जाएगी ओइंट मेंड भी काम नहीं आएगा जोनी मझे गुस्सा मत दिला क्या कर लोगे मैं तुझसे बात नहीं कर रहा हूं मैं तुम से ही बात कर रहा हूं मैं फिर कह रहा हूं मैं तुछ से बात नहीं कर रहा हूं अपनी आउकाद में रहा हूं दो कौड़ी के पंटर से डर के मैं अपनी आउकाद में रहा हूं चार सो बीस की आउलाद है ये चल तू क्या कह रहा है तुझे पता है तु जानता है ये कौन है? तु इनके बारे में जानता है? कितने सालों से तु इन्हें जानता है? तु ऐसे बोल कैसे सकता है? चल जाए यहां से! अब सुन! उन्हें रॉंग इन्फर्मेशन हम ने दिया था! बूल अब क्या करना है? तु जिसे लूट कराया है न? तुझे पता है उसका नाम क्या है? मूर्ती, पूरे बैंगलोर का सबसे बड़ा गोल्ड डीलर है वो! तुने उससे पंगा लेकर अपनी मौत को दावत दिय है तेरे इस शरीर के छोटे-छोटे टुकडे करके रख देगा वो! तु उससे पंगा लेगा तो हमारा काम आसान हो जाएगा! यही सोचकर हमने तुझे फिसाया! मुझे अपने जाल में फसाने के लिए कोई चिडिया समझ कर रखा है क्या? मुझे तु चाहिए! तेरी गुलामी करने के लिए मैं कोई तेरा प्रेया जॉन! देख जॉने! मट्रियल मेरे हवाले कर दे! मूर्ती से बात करके मैं आपने आपको बचा लूँगा! तु बागर है क्या? मर! तु जाकर मूर्ती से हाथ मिला लेगा, तो क्या सुचता है हम तुझे छोड़ देंगे? और तु जो मुझे धंका रहा है? ये खेल मेरे साथ मत खेलना! जो जान पर खेलता है वो किसी की भी जान लेने में कभी पीछे नहीं अटता! ए जोने! तु मेरे बार में जानते हो! समझाओ इसे! छूड़ दे यार! अब ये सब तेरी वज़े से हुआ! जो हुआ सब तेरी वज़े से हुआ! जेस थाली में खाया उसे मैं तुने छेत कर दिया नमक हराम! अर्जू, शान दुखे! अब आज के बाद, तेरा और मेरा च्छतिस का आकड़ा! अर्दू चल! च जो मारा उसे! मेरे लिए जाल बिचाया था! अब मेरा जाल कैसा है देखते जाओ! अब मेरा खेल शुरूर! सिर्फ इस कैमरा में ही इसका फेस सही नज़र आ रहा है! दूसरे कैमरा में तो इतना ही बहुत है! पुलिस कंप्लेंट करनी है! एक रिटेन स्टेटमेंट दोगे क्या? ये आदमी मेरे ही जात काम करता है! इसी ने ऐसा किया है! ये हम लोग कैसे कह सकते हैं! चलो जाने तो जो हो गया सो हो गया! उस बैग में क्या था वो हम पता लगा चुके हैं! स्कैन रिपोर्ट है हमारे पस! आप जाते क्या है? देखिए आप हमारे रेगुलर कस्टमर हैं! आप इस तरह का दुबारा कोई टांजेक्शन मत कीजेगा! प्लीज! ठीक है आप जाईए! जाईए पैग को स्कैनर में तुने क्यों डाला? भाई! उसी ने रखने के लिए कहा था? उसने रखने के लिए कहा तो रख देगा क्या? वहां से दूर जाकर मुझे फोन क्यों नहीं किया? पना पनाया पूरा काम बिगार दिया तुने! भाई! उसे पहली बार यह गलती हुई है! गलती होती है! पैग में कोई मूली भाजी नहीं थी कि कोई भी उठाकर ले जाए! तीन करोड के सोने थे! कहां से लाएंगे हम? हमें शक्ती भाई का हिसाब चुका रहा है! वो बहुत खतरना कावनी है! नमस्ते सर! क्या बात है? इसलिए एक हपते से यही खड़े होकर के सलाम ठोक रहे हैं? क्या बात है? कोई काम है क्या? सर, मैं आप से ही मिलने के लिए आया हूँ! देखो तुम्हे काम चाहिए तो मेरे मैनेजर से मिल लो! और अगर डोनेशन चाहिए तो मेरे साले से मिल लो! चलो ड्रेवर! सर, सर, सर! वो गजेंदर जी के बारे में… गजेंदर? वो कौन है भाई? सर, शुकला फाइनस के मालिक गजेंदर वही सर! गजेंदर नाम के किसी भी आदमी को मैं नहीं जानता भाई! सर, आप तो उन्हें भूल गए होंगे, लेकिन वो आपको नहीं भूले हैं, सर! सर, आपके जोलरी शॉप में मुझे डाकर डानने के लिए कहा था, सर! मैंने उन्हें मना कर दिया! अरे वो कौन हैं मैं नहीं जानता रिटा, उसकी बातों में मैं अपना दिमाग क्यों खराब करूँ? अच्छा मजाग करते हो, एर राइवाद चलो! मैंने कहा तो उन्हें ने कहा गजेंदर को नहीं चानते, लेकिन मैंने उनकी आँखों में टेंशन देखा! आँखों मैंने कहा गजेंदर का कुछ तो करेंगे, लेकिन इतना बुरा हाल करेंगे, यह नहीं सुचा था। अच्छा थाद तो करेंगे, लेकिन देखा जचा सकत्ताव में टेमागे, यह नहीं सुचा तो करेंगे, लेकिन यह नहीं है, राइवाद तो को तो करेंगे, वेकिन धव। दॉक्टर, इनके जान को तो खत्रा नहीं है ना? नदिन्टर, जेल से छूटने के बाद तुम्हे सीधा मेरे पास आना चाहिए था ना? एक लगका तुम्हारे बारे में बात कर रहा था, पता नहीं क्या क्या कह रहा था, तुम्हे और के साथ मिलकर मुझे लूटने का सकेच बना रहा था सुना है ऐसी बातने दुबारा मत सोचना है, तेरा मेरा क्या रिष्टा है, उस लड़के को क्या मालो? तेरी एक अंदर देखकर मेरे पूरे शरीर में संसना हो रही है, जल्दी से ठीक हो जा, मैं हूँ तुम्हारे लिए, चलता हूँ जौनी तुम्ही हो ना, तुम्हारे बारे में बहुत सुना है मैंने, बात बड़े खिलाडी हो, ख्याल रखो उसका, पैसे चाहिए, नहीं रहे हो कौन है यार, जौनी, सुभा से कई बार वो मुझे फोन कर चुका है, अरे फोन रिसी करके सॉरी बोल देना, किसे इससे, बहुत ही खतरना खिलाडी है, और कोई गेम प्लान कर रहा होगा, इसलिए फोन कर रहा है, यार, अरे, अभी अभी तुम्हें ही याद कर रहा था, य बात करते ही हाजिर होगी, हाँ, एक दम सही बोल रहा है, सौ साल की उमर है, बहुत किसमत वाली हो तुम, तुमने क्या बताया था, कि तुम क्या काम करते हो, यह लो, मैंने तो पहले ही बताया था, मेडिकल रेप, एई, तुम चुपचाप खड़े रहा हो, चमचे कहीं के, अर्चन, मैं तुमसे पूछ रही हूँ, क्या काम करते हो तो, तुम्हें सब कुछ पता चली गया है, तो फिर सवाल क्यों कर रही हो, मैं वो सचाई तुम्हारी मूँ से सुनना चाहती हूँ, कमान, यह ज़रूए नहीं कि हम हर बार सची कहें, जो तुम्हें सच लगया, ब जो अपने अपको क्या सबस्ता है, गजेंद्रे ने क्या किया दे साथ, जोने, तुम लोग अपनी चाल हमारे साथ चल सकते हो, तो मैंने चली तो क्या हो गया, उस शक्ती बेल के पास जाकर मैं सिर्फ हाई हैलो करने से वो जानने लेगा, तुने उस पर विश्वास करके ग गजेंद्रे को मानने की कोशिश की, बहुत से लग रहा है वो, वो जीएगा या मरेगा, कुछ समझ में नहीं आ रहा, तुने तो अपनी चाल चल ली, तुझे क्या लगता है, वो बहुत शरीफ इंसान है, उसने टो पैसरों के लिए अपनी ही बीवी की जान ली है, गजें उसने तुझ पर विश्वास किया है, और तुने उसे मौत के मूँ में लाकर खड़ा कर दिया, गजेंद्र जैसा शरीफ इंसान इस संसार में मिलना बहुत मुश्किल है, वो जिन्दगी में अपने लिए कभी नहीं जिया, उसने अपनी जिन्दगी को औरों के लिए स्कूल बनवाया था, पैसों की समस्या की वज़र से वो स्कूल ठीक से चला नहीं पाए, बड़ी दिक्कत हो रही थी, वो उस छोटे से स्कूल को बढ़ा करके गरीब बच्चों को उच्च शिक्षा देने के इरादे से अपना सब कुछ लगाने के बाद भी औरों की मदद लेकर एक नई बिल्डिंग बनानी का काम शुरू किया, ऐसे वक्त पर उसे आकर मिला शक्ती बेर, एक मामूली जूते की दुकान चला रहा था, वो शक्ती बेर और कितने पैसे चाहिए तुम्हें, ज़रूरत तो बहुत किया है, कम से कम पच्चों सु, लाक तुम्हें एक अच्छा काम कर रहे हो, उसके लिए पूरे गाओं से भी क्यू मांग रहे हो, तुम्हारे इस गाओं में तुमसे ज़्यादा नाम वाला कौन है भाई, तुम्हें तो लोग देवता की तरह पूछते हैं, फैदा उठाओ उसका, बेवकूफ हो तुम कमपनी, टाटा बेडला पैदा होते ही सोने का कलस्ति कराये थे क्या, कोशिश करने से क्या नहीं होता, दिमाद लगाओ, गोल्डन अपरचुनिटी है, मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँ, तीन परसेंट ब्याज पर पैसा दूँगा, एक परसेंट तुम्हारा होगा, सार प्रावलम सौन हो जाएगी, अगवान का नाम देकर शुरू करो, आजनु तुम्हारे साथ आपको दे रहा हूँ, अब जरा सम्हाल कर रखेएगा सर, देखो जरा आराम से बात करो, एक आराम से बात करो, तुम्हारे बाप की दौलत नहीं माँग रहा हूँ, खुद का पैस वापस मांग रहा हूँ, कब देगा ये बोल, हम अगले अफते क्यों आए, हमके आपस साइलेंस, एक हपते के बाद क्यों, उनका पैसा है, वो मांग रहे, उन्हें दे दो ना, सर, प्लीज आप मेरे साथ एक मिट के लिए, आहां, क्या है, सर, एकाउंट में पैसे नहीं है, ये तुम क्या कर रहा हूँ, अकाउंट में पैसा नहीं तो गया का, सर, शक्ति बैंक को अपने ब्लैंक चेक दिया था ना, उसकी नहीं निखांगिया, एए, तुम लोग क्या कर रहे हो, मुझे मेरा पैसा वापस चाहिए, एए, तुम दोनों मिलकर हमारा पैसा खा गए हां, देखो, चिलाओ मत, एए, क्या चिलाओ मत, पैसा वापस मगरो तुम उते चिलाओ मकदूखाम, एए, तुम दो अन्यवडेने, क्या निखाए हो, मुझे चाहिए, पैसा अनीज मुझे पैसा वापस चाहिए, टो आ भॉझे अगाना, पैसा युझा वाबो तुम लोग हमाराओ टानी करे दना, वापसा अन्यवडेने, हाटाम, चाहिए, ठो जय कारके हां, ये क्या सर्ज आप ने यहाँ सा क्यों कर दिया क्या हुआ प्यारे तुम इतने गब राए हुए क्यों हो ये क्या सर मैंने जो ब्लैंक चेक्स आपको दिये थे उससे आपने बैंक के सारे पैसे निकाल लिये एक कौंट में एक पाई भी नहीं छोड़ा सारा काल की कर दिया सर ऐसा होने का कोई चांसी नहीं है प्यारे जिनके पैसे हैं वो यहाँ जमा होकर आफिस को तोड़ फोड़ कर रहा है सर टाउड को कंट्रोल करना मुश्किल हो गया है सर इसलिए मैंने पुलिस को फोन कर दिया है बहुत अच्छा काम किया है तुमने इस वक्त तुम कहां हो आफिस में हूँ सर सेफ प्लेस अच्छा एक काम करो हाँ मैं अपने परिचे के एक इंस्पेक्टर को भेजता हूँ तुम उसके साथ आ जाओ सर यह वो मुझा अरेश्ट करना मुझा जनता के गुसे का कोई इलाज नहीं होता है प्यारे तुम्हे कुछ मुच नीच हो गया तो अरे तुम्हे कोई देखने है का क्या इसलिए तुम्हारी वालाही के लिए कह रहा हूँ अब आगे किसे कैसे सम्हालना है वो उस सम्में सेटल कर दूँगा मेरा विश्वास करो प्यारे सर आप पर विश्वास करके मैंने आपको ब्लैंक चिक दिये थे सर ठीक क्या आप पैसा वापस कर देंगे सर छोड़ो ना हाथ आए वोगे पैसे कोई देता है क्या बेवकूफ है वो उसके इमानदारी का कोई यूज नहीं कर दा मैंने यूज कर लिया विश्वास बहुत बड़ी चीज है वो कब काम आएगा गजेंद्र के अंदर चानी के बाद उसे कभी भाहर निकलने का मौका नहीं दिया जिन बैंक्स ने उसे लोन दिया था उन बैंक वालों ने सारी प्रॉपटी ले ली और जिसने पैसे जमा किये थे वो लोग उसके घरवालों को परिशान करने लगे इतनी पेज़ती उसकी घरवाले बरदाश नहीं कर पाए इसलिए जहर खा कर उन्होंने चान दे दी तड़प तड़प कर वो बरसो बार पाहर आया है शुक्रा फाइनांस में जिन लोगों ने पैसे जमा किये थे उन लोगों का एक-एक रूपिया ब्याज समेत वापस करने का फैसला किया है और इसलिए उसने शक्ती बेल के चूलरी शॉप में डाका डालने का स्केच बनाया है लेकिन तूने उसे नाकाम कर दिया पर वाला भी अच्छे लोगों को ढून ढून कर उपर बलाता है लेकिन बापी लोग आज भी यहां एशो अराम की जिल्दगी जी रहे है मैंने इसा पहले कभी नहीं दिखा आज उन लोगों को देखकर मैं सच्पिक बहुत शॉप्ट हो गई अर्चुन घर पहुंच टे कॉल कर देना बाई इतना टुकी अर्चुन उनके पास ही रहना और उनका ख्याल रखना जो इंसान अच्छा करना चाहता है उनके बारे में अच्छा सोचना ही काफी होता है भगवान हमान साथ अच्छा ही करेंगे बाइबल, कुरान, भगवग गीता, इन सब में बिल्कुल एच जैसा ही लिखा है, हर इंसान को अपने पापों का प्राश्चित नहीं करना होता है, अगर तुम अभी प्राश्चित नहीं करोगे अर्चन, तो कल हमारे होने वाले बच्चों पर इसना एफेक्ट पड़ेगा, चाहेगा कितना हुआ, पता है, जब वो शक्ती बेल आकर, जॉनी तू ही है न खाहा था, तब मेरे पूरे शरीर में आग लग गई था, ऐसे टाइम पर हमेशा अपने पास बरफ रखनी चाहिए, तुबारा उसके कोई स्केच बनाना चाहते हो, क्या, प्राम हो गया तो बॉड़ी ठंडी हो जाएगी, भाई, थोड़ा कांदा ज्यादा डालके चार आमलेट बनाओ, यहाँ मेरा आमलेट बन चुका है, तुम्हें दू, चाहे पी और निकलो, होटल बन करना है, बड़ी जोर की भूग लगी है, इसलिए बोल रहा हूँ, बना क्रिस्ट लगा, क्योंकि चारो तरफ CCTV कैमेरा जोर सक्योरिटी रहती है, सारे गहने लॉकर्स में नहीं रहते है, काम होने का कोई चांस ही नहीं है, करना तो है, इसलिए मैं करूंगा ज़रूर, लेकिन अपनी स्टाइल से, ए, जरा आराम से रखना, हम तुझे कुटे बत नहीं करते हैं, क्या शुरू करने से पहले, जॉनी, मैं प्लान बना रहा हूं, क्या है वो प्लान, पहले सोचने दो, अरे पागल हो गया है, तु इसे क्या जेब काटने जैसा समझता है, हे सुन, एक हाफ राय बना मेरे लिए, मुरगे का बच्चा लाया हूं, बड़े पहले ही हमारा सारा राज उसे बता कर आया है, तेरा चेहरा भी उसके कैमरा में कैद है, तुझे क्या ये मजाग लग रहा है, तुम तुम्हारा बदला जुकाने की सोच रहा हो, और मैं मसले कहाने लिकाने की सोच रहा हूं, क्या मतलम, मैं उससे दूर रहूँग, तो वो क सर ने बैठने को बोला क्या सॉरी सर क्या काम है सर वो मैंने गजेंदरी जी के बारे में आपको बताया था न तब आपने कहा कि आप उसे जानते ही नहीं उसके बाद हॉस्पिटल में जाकर उन्हें देखकर आया तो क्या हुआ नहीं कुछ नहीं सर सर अगर मैं गजेंद्र के साथ रहता तो सारी बातें सुनकर आपको पूरी की पूरी इंफॉर्मिशन दे देता इंसान कोई भी काम करे लेकिन अपने फाइदे के लिए ऐसा आप ही ने कहा था ना सर इसलिए वैसे आप खोदी समझदार हैं सर जरा सोच कर देखिए थैंक यू सर चलता हूं सर बच्चे जी सर लास्ट है यह समझ गया सर मैं वैसा लड़का नहीं हो चलता हूं सर भाई मुझे सिर्फ दो दिन का टाइम दो भाई माल समय तुसे आपके सामने लाओंगा दो दिन देने का भी टाइम नहीं है मेरे पास अब जिन्दगी और मौत का सवाल है भाई भाई मुझे मेरी कसम भाई उसे छोड़ूंगा नहीं भाई हलो बहुत बहुत है हलमेट पाइन के रख्यों तुम्हें दिखाई नहीं देरा है हलमेट के उपर गलास है उससे नीचे के ग्रेवा पैसा दिखाई देरा है एक बार गुम हो जाने पे दुबारा नहीं मिलता है या रखना इसे रखो शक्ति के यहां डाका डालते समझे बहुत काम आएंगे यार तु इतना सारा पैसा लेकिया है कहां से लाया यार तेरी नानी की सास शक्ति बेल ने दिया है क्या उसके यहां डाका डालने के लिए उसने ही पैसा दिया सुनो चार चाय लेकर आना यार तुम मुझे बहुत कंफ्यूस कर रहे हो मैंने गजेंद्र की पोल खोली इसलिए उसने मुझे यह टिप दे दी देखा जानी एक इनफोमेशन के बदली इतने सारे नोट सच का है किसी ने बड़े लोग बड़े ही होते हैं वो वक्त के साथ चलता है अपना काम पूरा करने के लिए वो कुछ भी कर सकता है उसके साथ रहकर तुम्हे कुछ करना ऐसा कहा था ना वो काम कहां तक पहुंचा हम्मम उसके लिए एक तीर छोड़ कर आयो क्यों है सर आपने एक छोटी सी बात बताने पर मुझे बहुत पैसो की मदद की सोच रहे होंगे ऐसा क्यों बोल रहा हूँ गजेंदर को ही रास्ते से हटा देंगे तो आपकी रास्ते का काटा हट जाएगा अगर ये सोच रहे हैं तो आप गलत सोच रहे हो सर जहां तक मैं जानता हूँ गजेंदर का बहुत बड़ा गैंग है उस गैंग में कौन-कौन है इस बात का पता लगाने से पहले वो लोग आपका स्केच बना कर अपना ही खेल खेल कर निकल सकते हैं खेर छोड़िये सर बड़े लोगों की बड़ी बाते हैं यहां आकर डाका भी डाला जाए तो वो बाहर नहीं जा सकते हैं बिल बहुत ही छोटा जो है आगे आप समझदार हैं सर चलता हूँ उसके खजाने को खाली करने का आइडिया तुस्से मंगा तो तुने उसे हमें इस दुनिया से उठाने का आइडिया दे दिया हैं जॉनी भाई अभी से आपका दिल इतना तेजी से क्यों धड़ग रहा है उसके दिल में मुझे मेरा विश्वास जमाना है अगर मेरा कैलकुलेशन सही निशाने पर बैठा तो कुछी देर में मेरे पास उसका कॉल आएगा वार्क आउट हो गया शक्तिवेल तुझ जल्दी नहीं मरेगा समझा हलो बच्चे कौन मैं हूँ बेटा शक्तिवेल सर सर नमस्ते सर तुमने बताया था मेरे खलाब कोई स्केश बना रहे हैं वही सर गजेंद्र तुमने कहा था उसके साथ कोई है कौन है वो बेटा सर उनके साथ पूरी टीम है सर मुझे उनमें से किसी का नाम नहीं पता है लेकिन आपको हो तो मैं पता लगा कर बताता हूँ आपको तुमने काम करोगे अहां बोलिये सर उस ग्रूप में किसी विद्र तो शामिल हो जा अरे नहीं सर दरसल मुझे बहुत डर लगता है सर डरने के क्या ज़ूरत है विटे मैं हूना तुमारे साथ सर ये बहुत बड़ा मैटर है ना सर फिक्र मत कर बच्चे मैं तुमारा पूरी तरह से ख्याल रखूंगा क्यों मुझ पर विश्वास नहीं है क्या जी है ना सर आप कह रहे हैं इसलिए हां कह देता हूँ करो काम उनके साथ करो और वफादार मेरा बंड कर लहो बोस जैसा चाहते थे वैसा ही हुआ शक्तिवेल उनके लिए जो गड़ा खुद रहा था उसमें वो खुदीगीर गिया हरे मेरी खुपणी में तो कुछ नहीं गुस रहा है तु मुझे शौक दे रहा है लगता है आज एक कौटर जादा पीनी पड़ेगी मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है तू क्या कर रहा है तुझे समझ रहा है न तो ठीक है वो कोई गोल्ड डीलर है ऐसा तुमने कहा था क्या नाम है उसका अब वो किसलिए बताओ न मूर्ती मूर्ती क्या कहा उसने कुछ नहीं छोड़ अरे क्या कुछ नहीं छोड़ हम चार लोग यहां पर बैटकर ओपनली डिसकेशन कर रहे हैं फिर उसने तुम्हारे कान में बोला क्या अगर यह बात है तो मुझसे कोई उमीद मत रखना अरे अर्जुन तू टेंशन क्यों ले रहा है अरे क्यों टेंशन ना लूँ मैं अब मैं भी उसके कान में जाकर यह बात भूग दूँगा कोई ग्रुप डिसकुशन नहीं होगा ए अर्जुन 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 ए तेरी मानी तुझे किस वक्त पैदा किया था उसकी आदत पता नहीं है क्या क्या जर्वत थी उसके सामने मेरे कान में मंतर पढ़ने की उसी कर उसी कर उसी कर बात कर हाँ बोल यार ठीक मैं आ रहा हूँ जोनी हम दोनों बाहर जाकर आते हैं तू यहीं पर रहे जोनी मुझे मूर्थी का नंबर दो क्यों देते हो या नहीं बताओ फोन लाओ यह शिवा जी यह शिवनगर का यह मार्केट का नंबर 980888888 टोटल पांच लाख हो गये हैं सब इसक्ष्जूज में अल्लॉव कौन है आप मुझे नहीं जानते लेकिन आपका माल मैं नहीं उड़ा है था इसक्योज में यह तु जानता भी है तू क्या कह रहा था भाई अप इतना गुसा मत करो भाई तुझे पता नहीं है कि मैं कौन हूं भाई भाई बस एक मिनट एक मिनट अब तो तू कहा काम से भाई आप नाराज मत हो ये देखिए मुझे पता नहीं था कि वो आपका माल था और ये भी नहीं पता था कि उसमें गोल्ड है भाई जो information मिली थी ना वो wrong थी भाई तुझे information किस ने दिती बोल वो कौन जोनी चाहे वो कोई भी हो मैं छोड़ूँगा नहीं उसे वो सब तो बाद में दिखते हैं भाई उससे पहले यहां बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है पहले उसे सॉल्व करना पड़ेगा क्या प्रॉब्लम इंफॉर्मेशन देने वाले जॉनी को और माल उड़ाने वाले मुझे एक डेड़ शाना चूना लगा कर चला गया भाई कौन है वो भाई वो लड़का मेरे साथ काम करता था भाई ए तू ड्रामा करना मेरे साथ मुझे ड्रामा ही करना होता तो मैं आपको फोन करके इतनी सारी बातें क्यों बता था उसका नाम बोल देव देव राज उसका एड्रस बोल भाई मुझे दो दिन का टाइम दो भाई मैं दो दिनों के अंदर माल के साथ उसे भी उठा के लिया आउंगा सौन पहले मुझे मिलने आ एक घंटे में फोन करके बताऊंगा कि कहां आना है ठीक है भाई चल फोन रख पक्का पक्का तु पॉल्टिशन्स का बाप है अरे क्यों? क्यों मतलब क्या है? हम मोबाईल में गेम खेलते हैं और तू हमारी लाइफ के साथ ही गेम खेल रहा है वा अर्चन, ए अर्चन, इसलिए तू एक पिंजरे में बंच शेर को बाहर निकाल रहा है जॉनी भाई, खून की हुलिया अकेले खेले तो उसमें मजा नहीं आएगा लेकिन साथ में अगर दो-चार रहेंगे ना तो उसका थ्रिल अलग होता है ए तेरे ख्रिल के चकर में तू हमें क्यों घसीट रहा है वो क्राउस चेक किया तो सब कुछ करेक्ट होना चाहिए तब ही उसे हम पर विश्वास होगा फिर देवा का नंग क्या लिए बली का बकरा वो एक ही है भाई माचिस दे ना माचिस फ्रिदने के लिए इसके टेक्ट्री में चलोंगे क्या कोने सर क्यों नहीं आओगे वाई किसी ने चुराया है ना नहीं सर मैंने नहीं चुराई क्यों मार खा कर मरना चाहते हो सच सच बता दो इस जब से सच बता दो वर ना क्रिमिनल केस लगा दूगा फसा दूगा क्या बात है आज यहां ऐसे क्यों खड़े हो सर चीटिंग केस में एक लड़का पकड़ाया है उसकी अच्छी से दुनाई की तो एक बहुत बड़ा मैटर सामने आया है उससे ले क्या ओके सर क्या बताया इसने बताया एक दुकान लूटने का स्केज बना रहे है वो भी शक्ति वेल ज्वेलर सर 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 मैंने कुछ नहीं किया मा के समसर मुझे कुछ जाने दीजिए है चलो दे जाके ख़़ा जा यह क्या कोपाल जी इससे इस तरह नंगा करके क्यों लाए हो सर बगवान के लिए मुझे कुछ जोड़ दो सर जाओ जाओ पहले से यहां से लेकर जाओ स्टेट्मेंट लिया है क्या हां लिया है ना सर देखो जरह सोस समझ के डील करो ऐसे ही पहले से बहुत टेंशन है मैं चाहता हूँ किसी भी तरह से जोलरी शॉप वाले को अलेट कर दे सर सेफटी के लिहाज से कह रहा हूं सर पहले मेडिया वालों को बुलाओ एक स्टेट्मेंट दे दो तुम तो ऐसे बात कर रहे हो जैसे जोलर शॉप के चमचे हो कभी कभी पुलिस वालो जैसे भी बात करो अच्छा यह बताओ कि उस लड़के किलाव कोई क्रिमिनल केस है क्या नहीं है सर तुम्हारी इस हरकत की वज़े से अगर यह मामला कोट में चला गया ना तो मेरी दो कोड़ी की आउकात नहीं रहेगी देखो जो भी करो सो समझ के किया करो अगर उस लड़के को कुछ हो हवा गया ना तो होम मिनिस्टर से इस्तीफा मांगने के लिए उपोजिशन वाले सड़क पर उतर आएंगे क्यों बीना मतलब मुसीबत मोल ले रहे हो समझा करो बात को सर मेरे इसाफ से यह सीरियस मैटर है सर ऐसा है क्या हाँ सर ठीक है एक काम करो जोनी यह टोटल बिल्लिंग प्लान है इसकी एंट्री यहां से हम लोग यहीं से अंदर जाएंगे और एक्जिट यहां से है और इसका लॉकर यहां पर है मुझे इससे बात नहीं करें काले कावे की आवलाद है बहुत अच्छा खेल खेल रहा है प्लान सर यह मेरा बनाय हुआ नहीं है उनका बनाय हुआ प्लान है ठीक है उसमें तुम कहां रहोगे सर, उनको साथ मिलेकर मैं ही तो आउँगा, और सारा का सारा माल पैक करके, शिब भी तो मैं ही करूँगा सर, उसके बाद मैं आपको कॉल करूँगा सर तो तुम उनके साथ रहोगे न, वो लोग क्या-क्या कर रहे हैं सारी खबर देना ये बात उन्हें पता चल गई तो बहुत बड़ा रिस्क हो जाएगा सर मैं हूँ तो रिस्क कैसा अच्छो तुम अंदर जाओ ये कैसे एमरजनसी एग्जिट से अंदर जाओंगा सर लेकिन वहाँ तो सिक्यूरिटी है ना उसे कुछ दे कर लोड़का दूँगा सर क्या और उसके बाद आपके ओफिस में एंटर होंगे सर उस वक्त मैं आपको इंफर्म कर दूँगा नई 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 उस वक्त सिर्फ यही साबित होगा कि वो लोग सिर्फ चोरी करने आये थे वहाँ से जैसे तयसे तुम लॉकर में एंटरी करोगे वो कैसे सर, सीलिंग में बड़ा ड्रिल करके होल बना कर वहाँ से एंटरी करा देंगे हाँ, सर वो तभी पकड़ी चा सकते हैं नई, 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 सर फिर वो लोग आईटम लेकर निकल जाएंगे सर मैं भी तो वही चाहता हूँ, निकलने दो, उन्हें सब लेकर निकलने दो, तभी तो चोरी का पक्का केस बनेगा, तू कुछ कह रहा था ना वो, चुहा, बिली, लाठी, कुछ-कुछ सर, वो तो फ्लो में ऐसी बोल दिया बिल्कुर ठीक कहा बच्चे, जा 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 शुरू करो, जा, सर, वैसे मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी ना सर, तुम्हें कुछ हुआ तो मैं हूँ ना, ठीके तो फिर मैं चलता हूँ, ठीके सर, नमस्ते, नमस्ते भाई, कल कॉंटेक्ट करना, जी जा जी, यह मौट डाउथ हो रहा है जी जा जी, वो लड़का आपको उल्टी सीदी पट्टी पढ़ा रहा है और आप उस पर यकेन कर रहे हैं, जोड़ना, क्या छोड़ू मैं आपके बने के लिए बोल रहा हूँ ना, तुम अपना काम करो, आओ मेरे साथ, सुनो, तुम बाहर जाओ, तुम भी ज़रा बाहर जाओ, ठीक है सर, तुम ज़रा इधरा, जानते इन लॉकर्स में क्या है, इसमें, और इसमें, क्या, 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 क्याने, एक बार फिर से बोलो, क्याने, कितने है, साउंड वहां नहीं, यहां निकाल, ओरिजनल कितने है, डुपलिकेट कितने है, ए, तुझे कुछ नहीं पता, सिर्फ उबलता रहता है, गाये खरीदने से पहले ये देखना पड़ता है, कि वो दूद कितना देती है, समझ गए बेटा, एक लड़का आकर कह रहा था, कि तुमारे यहां ढाका डालने वाला है, मैं कहूंगा आजा बेटा, यहां ढाका डाल, और लेकर चला आजा सब कुछ, चला जा, ऐसा कहने वाला मैं पागल हूँ क्या, क्या रे गधे, जब मैं बैंगलूरू आया था, तो 300 रुपे थे मेरे पास, लेकिन आज की तारिक में, 32 बैंक्स में मिनिमम् 300 क्रोस का बैलेंस मेंटेन कर रहा हूँ, हाथ पैर नहीं चलाता मैं, दिमाग लगाता हूँ, ये शक्ती वेल, जो भी करता है न, बिना फायदे के कुछ नहीं करता, इसमें जितने भी गहने हैं, आल्मोस 60% ब्लैक है, ये तुझे नहीं पता, चोरी कर रहा है न, करने दे, इंशरेंस क्लेम करूंगा, ब्लैक को वाइट करूंगा, खास कर से मेरा निशाना वो गजेंद्र है, शराब पीकर घर में लफडा करने वाली का केस लेते रहेंगे, तो ऐसे केस की देश में भरमार हो जाएगी, जाओ इसे अपने घर में निप्टाओ, जाओ, पहले ही काम से फुरसत नहीं मिलती, जाओ, ए क्या हो अरे, सर मुझे साहब से मिलना है, अच्छा साहब अंदर ज जाओ, अरे बेहन जी, समझ में नहीं आ रहा है, जाओ, गेट के पास तुम खड़े रहोगे, कोई तुम से पूछे, तो कहना मैं नहीं हूँ, समझ गए ना, सर फोटो, सर दिन रात मुझे कोई फॉलो कर रहा है, सर, मुझे बहुत डर लग रहा है, मैं ये काम नहीं कर पा अंटी, तुम्हारे पास कोई स्ट्रॉंग एविडेंस है, सर, हमारे एविडेंस जुनने तक, वो सारी दुकान लूट कर निकल गया, तो क्या करेंगे, सर, क्या बात है, उस ज्वेलर शॉप से तुम्हारा बड़ा करीबी का लगाव है, ऐसा नहीं है, सर, जोरी होने के बाद ही, हम किसी ए खिलाफ एक्शन ले सकते हैं, उस लड़के का ज़रा यूज करो, पूरा डीटेल्स तो उन्हें समझा चुका है, अब आइटम वहां कैसे लेके जाएगा, यार, क्या, कनफर्म यार, सलाक है, जेल, दोनों एक ही एंजरा चुप रहेगा, जोनी, मैं एक बात बताना भूल गया, मेरे दादा जी बहुत सेरियस होने हॉस्पिटल मेडमिट करवाना है, इसलिए मेरे जाना बहुत ज़रूरी है, सिर्फ एक विक की ब विए रेड़ी फॉर एक्शन, अलो, सर, वो लोग बीस मिनिट में यहां से निकलने वाले हैं, ए, ट्रेन खाली हैं के सोते मत रहना उसमें, जाखते रहना, ओय, इतनी राद गए, यहां क्या कर रहे हो, सर, यह दुकान हम लोगों की है, सर, दुकान वाले हो तो अंदर रह मैं हो, बाहर क्या कर रहे हो, छी के सर, वे जौ़े बाहर क्या कर रहे हो, ठीक है सर, वे जो, यहार रोकाने चालो, टीचे लो जी आजी हम लोग गाड़ी के पास ही है वहाँ पर कोई अंजान गाड़ी आई थी क्या नहीं जी आजी लेकिन कुछ गाड़िया पास ज़रूर हुई है अगे से रास्ता है क्या वाटर डिपाट्मेंट वाले आने वाले हैं वहां खुदाई चालू है इसलिए बोर्ट लगाया है ओके आज़ा यह एड्रेस आज देखकर बताओ गे ज़रा लाइट में हो अच्छे से दिखेगा सण फिर में न लाइट डूह рук सर अच्छे धुकियों प्रीकर चुकत रास्चेंट्पाश हालो भाई मैं हूँ भाई अबे क्यों फोन किया भाई कुस्सा मत हो भाई मैं छोटे से प्रॉब्लम में फंस गया था ए गाडि रोक खेल खेल रहा है मेरे साथ भाई माल मिल गया भाई आप अपने लड़कों को सरकल के लाल बती के पास भेज़तो मैं उनके हात में देता है भाई नहीं भाई सच में दे रहा हूं भाई उन्हें भेज़तो तो सही ठीक है सर बोल बच्चे हम सब लोग यहाँ पर पहुँच गए हैं और उपर भी चड़ गए हैं अब काम शुरू कर रहे हैं उससे पहले सुच आपको फोन करके बता दो अरे एक मिनट वहाँ क्या चल रहा है उसकी इंफर्वेशन मुझे देते रहा है समझ कैना बच्चे तो अभी क्या चल रहा है मेरे साथ बहुत सारी लोग हैं सर किसे ने अगर देख लिया तो ये बात है समझ कैना सर आप क्या चाहते हैं ये मैं जान गया हूं सर मैं सब संभालूंगा कोई मुझे देख लेगा इसलिए मैं फोन रख रहा हूं नहीं तो प्रप्लम मुझे आईगी सर ठीक है सर मैं फोन रख रहा हूं क्या है बेस्मेंट में आने से पहले तुने ग्रिन कलर का अंडर वेर पैना है उसमें वर्मा नाम का टैग लगा हुआ यह भी बता देता क्यों छोड़ दिया यार चल आजा ठीक है जी आजी सर वो अपने काम को अंजाम दे रहे हैं अब हम उन पर अटैग कर सकते हैं सर जल्दबाजी मत करो उन्हें पहले चोरी करने तो दो जल्दबाजी मत करो जय जाजी मत कर सकते हैं एक भी बताई आजी जो जयरे रहे हैं चुट्दाजी मत कर सकते हैं जयरे चुट्धी झाल दो झाल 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 यहां क्या चल रहा है मुझे कुछ पता नहीं है अगर आपको समझ में आ रहा हो तो प्लीज मुझे बचा लेना और उन्हें फसा देना मैं जड़ा भी फिगर नहीं करूंगा अरे यार तुम दोनों को मेरे घर का अडरेस पता है ना अगर उन्हें कुछ हो गया तो मेरी कौन सा मशीन ड्रिलिंग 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 ड्रिल्मशीन कान के साथ मूई टाका हो था कुछ तुनाए ने दे रहा तकिन भी सुनाए देग्या है व्यार है खज़ड़ान, शबड़ान, खज़ान, ख़दिए फ।टार मेंवाराइए और फॉज़ान खश्टार्ट वाईख अवारा ब्राइख अबड़ाइख घ्रपदेट है, खज़ान खब दोमा खफटाराइब कि लिए ये बंदूर जच ज़ता है, चल्यज़ान है। झाल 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 सर एक्स्टा पुलिस वाले को बुला लू सर सेफटी के लिए बुला लू सुनिये बुला झाल झाल जाल झाल एक एक्स्टा झाल हलो झाल झाल जाल आईटम लेने के लिए आईटम लेने हलो सारा माल लाकर तुम्हारी गाड़ी में रख दिया है अच्छा सारी बास आईटम गाड़ी में पहुँच गई है चलो बैर चलो अच्छा अच्छा सब्सक्राइब एस अराइं को यह वियूर सो वेशिए है सार्ड़न न्यूर नथो निमिलिये सार्ड एई और जाओ बाहर जाओ यहां से त्म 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 सर इस बीचारे पेकゃ घुष्टा हो रहा है वो थो तो पिडियोटी कर रहा है कैसे नहीं अच सब्शत मेया पेली है औस से नाग की ना गत्वी नुछ मुझे पता है किसी मुझे मुझे सबर्दस्तुरा बया है ये क्या है? वहाँ देखो पुरा का पुरा लॉकर खाली हो गया है, ये चिंदी भर मुझे क्या दिखा रहे हो? आप सही कह रहे है, मुझे भी ऐसा ही लगा, मैंने कुछ लोगों को पकड़ के जेल में बंद किया है, वो लोग सही सच्चा ही बताएंगे, उन्ही से पूछते हैं, वो बोल रहे हैं कि आपके आज़ी, दर्वाजा खरो जरा, जी जाची, ये तो मेरा साला है, अरे तुमने ज्यादा ही बीजी है, गेम खेल रहा है तू, आप लोग तो बड़े लोग हो सेट, आप लोग उसे कौन गेम खेल सकता है, हाँ लेकिन बस छोटा मुटा गेम तो खेली लेते हैं, हेई, अपनी उंगली पर मैं ना जाने कितनों को न चाता हूँ, लेकिन तुने तो मेरी ड सर, नमस्ते सर, सर, जरनी करके टायर्ड होगे क्या, तो जरा आराम कर लीजिये ना सर, हेई, क्या चाहिए तुझे, मुझे क्या चाहिए ये जानने से पहले, ये जान लोगी तुमें क्या करना है, शुकला फाइनांस, क्यों शुक लग गया, तुम जितना जो कुछ भी खोते हो, वो वापस यही पर पाते हो, ये भगवत गीता में लिखा है, एक तीस करोड रुपे देखर, अपना सारा माल यहां से ले जाओ, ये तुम्हारा साला है, इसलिए इसे छोड़ रहा हूँ, जरा समझा देना इसके भेज़में बात, हेको, हे, तुजरा चुप रहेगा क्या, वेक, हे, नो डायलॉग्स, आउनली आक्शिन, पैसे दो और अपना माल लेकर जाओ, नहीं तो, वहाँ देखो, मुकेश, हलो, सब कुछ उसी के पास है, उन्हें खुद नहीं पता कि उसमें क्या है, बस उसे सिंपली एक सिगनल दे दिया न, तो सारा माल दरिया में डाल देगा, उसके बार, अगर तुम्हें तैर ना आता है, तो जाकर निकाल दो, ए, वो इंशुरेंस वालों को बुला ले चारा, क्या इंतजार करूँ, फोन रख, ए, वो छोटा बाजार जाकर के मेरे सेट से मिल, उससे पैसा लाकर इसके मुँपे मार, इंशुरेंस क्लेम करने से हमारा ही फायदा है, इसमें तीस करोर भो खाएगा, ले जाने दो, फिर भी हमारे पास बहुत बचेगा, जी या जी, पैसे मिल गए, आदे घंडे मैं वहाँ पहुँच रहूँ, पैसा मुझे लेना है, तो उसके लिए यहाँ वाक्यों भटकूं, चल फड़ा फड़ डिक्की खौल, कहने मिलने से पहले एक पैसा नहीं मिलेगा तुझे, पैसा मिले बिना तुझे सोने का एक ग्राम भी नहीं मिलेगा, ए, क्यों अपना घला खराब कर रहा है, पूरा सोना में कंधे पर लाद कर घुमूंगा क्या, उसे रखने की जगा पर ही रखना पड़ता है, चल दिक्की खौल, सर, मैं तो पूरी तरह से बरबाद हो गया हूँ सर, मान मर्यादा सब मिट्टी में मिल गई है, कभी भी एक मिनेट लेट भी अपनी दुकान नहीं खोलता था मैं, कुछ करो सर, कुछ करो सर, टेंशन मतलो, हम लोग है ना, हम लोग सब सम्हाल लेंगे, सर, मुझे इंशुरेंस दिला दो सर, इंशुरेंस दिला दो सर, आपके मांगते ही देने के लिए ये कोई बैंक नहीं है, तरा सम्प्रोसीजर, पहले एंक्वाइरी होगी, फिर पुलिस रिपोर्ट मिलने के बाद ही आपको पैसे मिलेंगे, इट विल टेक सम्टाइम, तब तर तो मेरी लाश किर जाएगी सर, सुन लिया, ये लोग मिलकर मुझे मार डालेंगे, ए, जल्दी गोली लेकर आ, अरे पानी कौन लेगा, के ता है? के ता है? सारे गहने को तो कही चुपा क्या रहा है? फिर हमें एक सरी उठा रही क्या दो रहती है? गहने वही पर सेथ है, उसे लेकर हम बहार नहीं बटच सकते हैं. हमें चाहिए सिर्फ और सिर्फ पैसा और पैसा आएगा. मुर्गा, तू जानता है मेरा में शिकार कौन है? वो शक्ती वेल नहीं है. देखता जा, उसके साले को मुझे सबक सेखा. हमारे दुख को तूने समझा यार, अपना रास तो नहीं है. तो चाहता था ना कि मैं कोई बड़ा काम करूँ, तो चल फिर अब रिसक उठा ले. तेश, भाई किसी ने चुराय है ना? तुकान रूटने के लिए इन लोगों नहीं कहा, ऐसा मैं कहूँगा. तो ये लोग मानेंगे नहीं है. हमें सच्चाई साबित करने के लिए, कोड को चाहिए, गभाः और सबूत. अग सारी सच्चाई सामने आ चेकी है सर. इन्शुरेंस क्लेम करने के लिए ही ऐसा प्लान बनाया हुए है. अपने ही लोगों के द्वारा, सारा एविडेंस पक का है सर. सारे गहने मिल गए सर. चोरी भी माल की कीमत क्या है सर? सुना है आपने इन्शुरेंस क्लेम करवाने के लिए खुदी चोरी करवाई थी? मैंने कहा था ना, ये तेड़ शाना है, नामुम्किन काम को मुम्किन किया है इसने, इसमें कोई शक नहीं. मासू पोहुच लिए सर. और ये पैसे जिन जिन को देने हैं, उन्हें अपने हाथों से दे कर, अपने माथे पर जो कलंक लगा है उसे मिटा लिजी. मैं भी पैसे देना चाहता हूँ, लेकिन सिर्फ एक को. माँ, प्लीज डूंट क्राएं, प्लीज डूंट क्राएं, प्लीज. क्या जिन्टर जी कैसे हैं? वो ठीक है. ठीक है माजे, अब मैं चलता हूँ. नमस्ते. अब तुझे हमेशा कुछ रखे बेटा. अर्जन? थैंक्स. थैंक्स किसलिए? तुमने कहा इसलिए मैंने किया. बै. मैंने कितनों को टोपी पहनाई है, लेकिन कभी किसी के आँखों में आँसू नहीं देखे. लेकिन आज खोई हुई चीज वापस पाने के बाद, बहुत खोशी मिलती है. और जहां से हमारा दिल बदल जाये, समझो सवेरा वहीं से है. ये लो बेटा, तुमारे पैचान वाले हैं, इसलिए मैं तुम्हें लोटा रहा हूँ. बाइक चोरी हुई थी, तब भी मैं पुलिश स्टेशन नहीं गया था. इस गाड़ी के लिए 25,000 रूपे दिये थे, वो देदो बेटी. 25,000? अपर ओल, 25,000? उसमार दसुपेस जादा दे दूँगा, स्टेशन में जमा कर देंगे, कोई ज़रत नहीं है इसे हम ही रख लेते हैं तुम सबने अपनी जिंदगी को दाओं में लगा कर पता नहीं कितने सारे परिवारों के आंसु पोचकर उन्हें फिर से बसाया है उस महनत के लिए उपर वाले की तरफ से इंजॉय करो करेंगे शादी के दो साल के बाद फामिली प्लानिंग करेंगे अगर तुम सच में मढद हो तो चार बच्चे दूंगी तुम्हें और अगर तुम ना मढद निकले तो तुम्हें छोड़े भी भाग सती हूँ